सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप एंड्रॉयड मोबाइल यूज़ करते हैं और उसके अंदर आपको नेटवर्क से रिलेटेड इशू होता है, जैसा कि ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं मेरे जो मोबाइल के अंदर मैं जियो सिम यूज़ कर रहा हूँ और यहाँ पर मुझे नेटवर्क इशू हो रहा है। मेरे जो टावर्स हैं, नेटवर्क्स यहाँ पर टावर्स जो है वो नहीं आ रहे हैं, या फिर आपके जो मोबाइल में आपके नेटवर्क्स हैं बिल्कुल ही नहीं आते हैं, जैसा कि मेरे मोबाइल में है, या फिर कम आते हैं या आते हैं फिर चले जाते हैं। अगर आपके साथ नेटवर्क से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है तो आज की वीडियो आपके लिए ही है। यहाँ पर मैं सात से आठ आपको सॉल्यूशंस बताऊँगा, अगर आप उनको अप्लाई करेंगे तो आपकी प्रॉब्लम जो है हंड्रेड एंड वन परसेंट सॉल्व हो जाएगी। तो वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते और जान लेते हैं हमें इस प्रॉब्लम से छुटकारा पाने के लिए क्या करना है। सबसे पहले आपको मैं कोड्स बताने वाला हूँ, उनको आप अप्लाई करिएगा। सबसे पहला कोड है star hash star hash six four six six three hash star hash, और फिर से आपको स्टार प्रेस करना है। जैसे आप स्टार प्रेस करेंगे आपके सामने ये स्क्रीन ओपन हो जाएगी। अब यहाँ से आपको क्या चेक करना है, यहाँ पर थर्ड नंबर पे है सिम कार्ड टेस्ट। आपको अपने सिम कार्ड का टेस्ट करना होगा। यहाँ पर मैंने सिम कार्ड टेस्ट पर क्लिक किया तो आप देख सकते हैं सिम डिटेक्टेड पास, पास लिखा हुआ है, मतलब मेरे जो सिम है वो यहाँ पर एकदम ओके है। कई बार होता क्या है, आपकी सिम ख़राब होती है इसलिए नेटवर्क्स नहीं आ पाते हैं, तो आप प्रॉब्लम में होते हैं कि आपका मोबाइल में प्रॉब्लम है, आपकी सेटिंग ख़राब है या फिर आपकी सिम। तो यहाँ पर आपको पता चल जाएगा आपकी सिम में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर यहाँ पर सिम है आपने डाल रखी है और यहाँ पर फेल दिखा दे तो आप समझ जाइएगा कि आपकी सिम ख़राब है। तो यहाँ पर री-, रीटेस्ट भी आप कर सकते हैं, बार बार रीटेस्ट करके चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर मेरी सिम तो एकदम ओके है, आपको यहाँ से सिम का पता चल जाएगा। अगर सिम ख़राब है तो आप चेंज कर लीजिएगा। तो उसके बाद सेकंड कोड आपको डायल करना है star hash star hash four six three six hash star hash star. अब यहाँ पर आपको ये कोड डायल करने के बाद ये सेटिंग्स देखने को मिलेंगी। अब आपको करना क्या है, नीचे आप आएंगे तो देखेंगे मोबाइल रेडियो पावर लिखा हुआ है। अब ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं नेटवर्क्स नहीं है। मोबाइल रेडियो पावर को मैं जैसे ही यहाँ पर अनेबल करूँगा आप देखेंगे नेटवर्क्स मेरे आ जाएंगे। देख सकते हैं नेटवर्क्स आ चुके हैं। अब आपको करना क्या है, जब भी आप यहाँ पर आते हैं ये कोड डायल करके तो आपको मोबाइल रेडियो पावर बंद है तो उसको ऑन करिए, ऑन है तो बंद करिए। सिर्फ यहाँ पर आपको ये बार बार करके देख लेना है और आप देखेंगे आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी, आपके नेटवर्क्स वगैरह आ जाएंगे, जो भी इशू होगा वो सॉल्व हो जाएगा। और नीचे आइएगा थोड़ा सा स्क्रॉल करके फिर देखिएगा नीचे रिफ्रेश है, रिफ्रेश पर आप क्लिक कर दीजिएगा सात से आठ बार तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ये काम आपको ज़रूर से कर लेना है। देन उसके बाद आपको करना है सेटिंग्स में आना है। सेटिंग में आने के बाद आपको जो मोबाइल नेटवर्क पर क्लिक करना है। देन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप, इस पर क्लिक करना है। आपका जो मोबाइल अगर फोर फाइव जी है, सिम फाइव जी है या फोर जी है तो उस पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। अगर आपके मोबाइल में टू जी सिलेक्ट हो रखा होगा, थ्री जी सिलेक्ट कर हो रखा होगा तो आपको एल टी ई या फाइव जी पर क्लिक कर, कर लेना है। तो ये काम आपको ज़रूर से करना होगा गाइज। देन उसके बाद आपको एडवांस सेटिंग पर क्लिक करना है। आपके मोबाइल में डाटा रोमिंग का ऑप्शन होगा, डाटा रोमिंग पर क्लिक करिएगा।
और डाटा रोमिंग जो है उसको ऑलवेज कर दीजिएगा। यहाँ पर डाटा रोमिंग आपकी हमेशा ऑन रहनी चाहिए। तो ये काम आपको ज़रूर से कर लेना है। फिर उसके बाद आपके मोबाइल में आपको देखने को मिलेगा फ़्लाइट मोड। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये फ़्लाइट मोड है जिसको हम एयरप्लेन मोड बोलते हैं। इसको एक बार आपको अनेबल करना होगा। अनेबल करने के बाद फिर से इसको बंद करना होगा। आपके नेटवर्क जो है फिर से रिफ्रेश होकर आ जाएंगे और आप देखेंगे आपकी प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी। ये काम भी आपको ज़रूर से कर लेना होगा। उसके बाद एक काम आप कर सकते हैं, अपने मोबाइल को करना होगा आपको रीबूट। रिबूट कर कैसे करते हैं अपने मोबाइल को, वो आपको यूट्यूब पर वीडियो देख लेनी है और आप अपने मोबाइल को रिबूट कर सकते हैं। देन उसके बाद एक फाइनली एक और काम करना है, सेटिंग में आइएगा। सेटिंग में आने के बाद आपको मोबाइल नेटवर्क पर आना है। अब यहाँ पर आपको जो है मोबाइल नेटवर्क देखने को मिल रहा है नीचे की तरफ, इस पर क्लिक करना है। आपके जो नेटवर्क्स है वो यहाँ पर ऑटोमेटिकली है तो आपको मैनुअली सेलेक्ट करने होंगे। यहाँ पर इसको बंद करना है, नेक्स्ट पर क्लिक करना है और ओके कर देना है। अब आप देखेंगे आपके नेटवर्क्स जो हैं आप मैनुअली सेलेक्ट कर पाएंगे। यहाँ से आपका जो भी कंपनी का सिम होगा आपको यहाँ पर ऊपर दिखा देगा और उस पर क्लिक करके आप अपने नेटवर्क को सिलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ से आप ये काम कर सकते हैं गाइज। तो एक बार देख लेते हैं, यहाँ पर नेटवर्क सर्च हो रहे हैं। जैसे ही मेरा नेटवर्क आता है मैं यहाँ पर उसको सिलेक्ट करके दिखा देता हूँ। सो गाइज आप देख सकते हैं यहाँ पर नेटवर्क्स आ चुके हैं। अब आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना होगा जिस भी कंपनी का आपका सिम है, यहाँ से आप उसको क्लिक कर सकते हैं। मेरा जियो फोर जी है तो जियो फोर जी पर मैं क्लिक कर देता हूँ। रजिस्टर्ड और नेटवर्क नीचे आ चुका है, मतलब मेरा नेटवर्क रजिस्टर्ड हो चुका है। आपका ऑटोमेटिकली है तो यहाँ पर मैंने मैनुअली सेलेक्ट कर लिया है। मैनुअली आपको नेटवर्क सेलेक्ट कर लेना होगा। देन उसके बाद एक काम और करिएगा, सेटिंग में आइएगा, अबाउट फ़ोन में आइएगा और अपने जो है अपडेट कर लीजिएगा अपने वर्जन को। यहाँ पर देख सकते हैं नो अपडेट अवेलेबल, मेरा जो है मोबाइल अप टू डेट है, मेरा सॉफ्टवेयर अप टू डेट है, तो आपको ये काम भी कर लेना है। सो गाइज ये कुछ काम आपको करने होंगे, सॉल्यूशंस आपको अप्लाई करने होंगे, आपकी जो प्रॉब्लम है नेटवर्क से रिलेटेड इशू वो सॉल्व हो जाएगा। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं आपके लिए कोई और सोल्यूशन लेकर आऊँगा। सो गाइज बस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care.